हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Realme C25Y के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके गेमिंग मोड के बारे में। अगर आप लोग गेम वगैरह प्ले करना चाहते हैं इस डिवाइस में तो गेमिंग मोड का हमें यहाँ पे फीचर देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी एडवांटेज है इसमें। अगर आप लोग गेम प्ले करेंगे तो वो तो मैं आप लोगों को बताऊंगा ही बताऊंगा। साथ ही साथ वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे एक गेम स्पेस नाम का ऐप है हमारे फ़ोन में, इसको आप लोगों को ढूंढ लेना है या फिर आप लोग सर्च भी कर सकते हैं। यहाँ पे मैं सर्च करके आप लोगों को बता देता हूँ, थोड़ा आसान होगा। गेम स्पेस ही आ गया, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा यहाँ पे ओपन होने टाइम लग रहा है, तो देख सकते हैं यहाँ पे एक बाद में आप लोग को इंपॉर्टेंट बता दो। जैसे फॉर एग्जांपल कोई गेम आप लोग प्ले कर रहे हैं, कोई गेम आप लोग प्ले कर रहे हैं तो आप लोग उसको होम स्क्रीन पे, होम स्क्रीन से डायरेक्ट जाके प्ले ना करें। आप लोग सबसे पहले गेम स्पेस में जाए, गेम स्पेस में जाने के बाद आप लोग प्लस का आइकन पे क्लिक करें और सबसे पहले आप लोग को यहाँ पे गेम को ऐड कर लेना। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने गेम को ऐड कर लिया, और मैं क्या करूँगा कि ये जो गेम है मैं प्ले करूँगा यहाँ से डायरेक्ट, यहाँ से मैं डायरेक्ट ओपन करूँगा, तब जाके गेम स्पेस इस गेम के ऊपर एक्टिवेट हो जाएगा। और जो जो फीचर्स है जैसे कि मैं आप लोग बता देता हूँ, जैसे यहाँ पे low power mode, balance mode, pro gamer mode, तो सब यहाँ पे फीचर्स देखने को मिलते हैं। जिसमें लो पावर मोड में बेसिकली लो टाइप का गेम खेल सकते हैं आप लोग, सी पी यू परफॉर्मेंस देख सकते हैं, जी पी यू परफॉर्मेंस देख सकते हैं। बैलेंस मोड थोड़ा सा नॉर्मल हो गया, प्रो गेमर मोड में आप लोग प्रो तरीके से गेमिंग कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे आप लोगों को सब चीज़ इन्फॉर्मेशन देखने को मिलता है। आ, उसके बाद और भी फीचर्स है, जैसे गेम प्ले को एनहेंसमेंट करने के लिए ऑटोमेटिक आप लोग एडजस्ट कर सकते हैं रेजोल्यूशन, अगर आप लोग ये ऑप्शन को ऑन कर देते हैं तो ब्राइटनेस लॉक हो जाता है यहाँ पे। उसके बाद डुअल चैनल नेटवर्क देखने को मिलता है और जनरल में आप लोग को नोटिफिकेशन ब्लॉक का सिस्टम मिलता है और कॉल वगैरह भी आप लोग यहाँ पे रिजेक्ट कर सकते हैं जब भी आप लोग अपने फ़ोन में गेम प्ले करें। ओके, तो बेसिकली गेम प्ले में भी आप लोग do not disturb service को यूज़ कर सकते हैं, जो काफ़ी कमाल है। और आप लोग यहाँ से गेम प्ले करेंगे तो जो भी मैंने आप लोगों को फीचर्स बताया उन सभी का आप लोग एडवांटेज यहाँ पे उठा सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.